Hello guys, welcome back to CloudyML. पिछले क्लास में हमने कुछ विजुअलाइजेशंस बनाए थे और हमने सीखा था कि हम कैसे डिफरेंट फॉर्मेटिंग्स कर सकते हैं। एक ही फॉर्मेटिंग इफ हमने कर दी है तो कैसे उसी सेम फॉर्मेटिंग को हम दूसरे विजुअलाइजेशंस पे अप्लाई कर सकते हैं। हम यहाँ पे उसी पॉइंट से स्टार्ट करेंगे जहाँ हमने लास्ट ख़त्म करा था। तो आज हम सबसे पहली चीज़ जो बना रहे हैं वो है स्टैक बार चार्ट। तो ये एक चार्ट है जो मैं बनाने जा रही हूँ और यहाँ पे मैं सब कैटेगरी वाइज सेल्स चाहती हूँ। तो इफ़ मुझे सब कैटेगरी वाइज सेल्स चाहिए तो ऑब्वियसली मेरी सब कैटेगरी जो है वो जाएगी वाई एक्सिस पे। तो मैं इसको वाई एक्सिस पे ड्रैग कर रही हूँ। इसके बाद <clears throat> मेरी जो सेल्स है वो कहाँ जाएगी, वो जाएगी एक्स एक्सिस, वो जाएगी वाई पे। जस्ट अ सेकेंड, ठीक है। तो मेरा विजुअलाइजेशन कुछ इस तरीके से बन के आया कि फ़ोन्स हर, हर सब, सब कैटेगरी के लिए ये, ये पर्टिकुलर सेल्स है। अब मुझे इसी विजुअलाइजेशन के अंदर ये भी देखना है कि उस सब कैटेगरी का रीजन वाइज सेल्स क्या है। जैसे हमारे पास east, west, south, central region है, तो पर रीजन का सेल्स क्या है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम सिंपली रीजन को ट्रैक करेंगे और legends में डाल देंगे। तो इसलिए मैंने आपको पहले क्लास में legends के बारे में नहीं बताया था। अब आप देखेंगे तो हर सेल्स के लिए, जैसे इसमें देखेंगे तो फोन्स के चार पार्ट, चार कलर्स में ये बार दिख रहा है। सिमिलरली यहाँ पे भी ये चार कलर्स में दिख रहा है। अब हर कलर का क्या मतलब है वो आपको यहाँ लिखा हुआ मिलेगा। वेस्ट पर्पल कलर के लिए वेस्ट है, ऑरेंज कलर साउथ के लिए है, ब्लू कलर ईस्ट के लिए है और लाइट ब्लू कलर सेंट्रल के लिए है। तो जब भी हम कोई भी लेजेंड को ऐसे ड्रैग करके इसके अंदर डालते हैं तो ऐसे ही legends हमारे बन जाएंगे। अब ये पिक्चर अभी भी उतना मुझे सही नहीं लग रहा है, मुझे और इन्फॉर्मेशन चाहिए इस, इसके अंदर। तो अगेन एक्स एक्सिस में जाके आप थोड़े फॉर्मेटिंग्स करो। फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे टाइटल नहीं चाहिए एक्स एक्सिस के लिए। I know कि ये सब कैटेगरी है तो मुझे वो टाइटल में नहीं दिखाना। थोड़ा साइज इंक्रीज कर दो, उसको बोल्ड कर दो। इफ़ यू वांट उसका कलर चेंज कर लो। इसके बाद ये हुई एक्स एक्सिस के बाद। नाउ सेम चीज़ आप चाहो तो वाई एक्सिस के साथ कर लो। अभी आपको दिख रहा होगा कि वैल्यूज थाउजेंड्स में दिख रहे हैं। अगेन वैल्यूज में जाके आप चाहो तो थाउजेंड्स से चेंज करके मिलियंस में कर सकते हो। डेसिमल प्लेसेस अभी तीन है, दो हैं, चाहो तो तीन कर लो, चाहो तो चार कर लो। तो जैसे आपको अपना डेटा प्रेजेंट करना है उस हिसाब से आप चेंजेस कर लो। बट मुझे थाउजेंड्स में ही सही लग रहा है तो मैं इसको थाउजेंड में ही रखूंगी।
अगेन मुझे यहाँ पे टाइटल नहीं चाहिए, मैं इस डायग्राम का ही एक पर्टिकुलर टाइटल बना दूँगी जिसमें एक्स और वाई क्या है वो वहाँ पता चल जाएगा। टाइटल बंद कर दिया मैंने। अब वैल्यूज़ में आ, मुझे साइज इंक्रीज करनी है, इसको भी बोल्ड बनाना है और इसको भी ऑरेंज कलर रखना है। तो ये कुछ चेंजेस हैं जो मैंने कर दिए वाई एक्सिस के साथ भी। अब लेजेंड, लेजेंड करंटली ऑन है इसीलिए ऐसा दिख रहा है। इफ हम लेजेंड को ऑफ कर दें तो आप देख रहे हो यहाँ पे ये जो लेजेंड था वो गायब हो गया। बट मुझे ये लेजेंड चाहिए क्योंकि मुझे पता कैसे चलेगा कि पर्पल, ऑरेंज, ब्लू और ये किस कलर का है। मैं कैसे डेटा, डेटा किसी को दिखाऊँगी तो उस सामने वाले को कैसे पता चलेगा कि कौन सा लेजेंड कौन से कलर का था। तो इसीलिए मैं लेजेंड को यहाँ ऑन रखूँगी। तो ये सिचुएशन बेस्ड है कि आप लेजेंड को ऑन रखना चाहते हो, ऑफ रखना चाहते हो। करंटली देख रहे हो आप ये टॉप राइट में, बट मुझे टॉप राइट बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे ये टॉप सेंटर में चाहिए, तो मैं इसको ऐसे कर दूँगी। मान लो कि मुझे टॉप सेंटर भी पसंद नहीं आ रहा, तो आपको जिस हिसाब से करना है ना आप वैसे कर सकते हो। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप अपने एंड से ट्राई करो, चेक करो, एक्सप्लोर करो और फिर जहाँ आपको मन करे वहाँ पे इसकी पोजीशन सेट कर दो। इफ आप चाहो तो सेंटर राइट पे भी कर सकते हो। सेंटर राइट पे क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस खाली था, क्योंकि इसके <clears throat> ग्राफ्स उतने बड़े नहीं थे, इसलिए मैंने यहाँ पे कर दिया, क्योंकि ऊपर में भी यहाँ पे स्पेस ले रहा था इसलिए मैंने यहाँ कर लिया। अब ये रही लेजेंड की बात। आप चाहो तो फिर से लेजेंड की साइज को इंक्रीज कर सकते हो। लेजेंड की साइज को इंक्रीज करके उसको बोल्ड बना सकते हो, उसका कलर जो चाहो वो कर सकते हो। अब अगेन आप देखोगे तो लेजेंड का भी एक टाइटल है जो कि रीजन कह रहा है, बट मुझे टाइटल नहीं चाहिए तो मैं टाइटल बंद कर दूँगी। इफ आपको चाहिए तो आप रख लो, फिर आप टाइटल रखोगे तो अगेन आप टाइटल को चाहो तो चेंज भी कर सकते हो। रीजन नहीं रख के आपको कुछ और रखना है, आप वहाँ चेंज कर लो। ऐसे डबल क्लिक करके हटा दो और कुछ भी डालो एक्स वाई जी, तो ये वहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। बट रीजन सही है तो मैं रीजन ही लिख रही हूँ। अब ये डन है, नाउ लेजेंड भी हमारा सेट हो चुका है। अब देखोगे तो यहाँ ग्रीड लाइंस भी आ रहे हैं इस, इस, इस इमेज पे। लेट मी जूम इट. देख रहे हो यहाँ पे ग्रीड लाइंस दिख रहे हैं, तो मुझे ये ग्रीड लाइंस नहीं चाहिए। एक काम करते हैं, हम लेजेंड को ऊपर ही कर लेते हैं ताकि हमारे डायग्राम पे चीजें सही से दिखे। तो लेजेंड को मैंने ऊपर कर लिया टॉप लेफ्ट में, ठीक है। अब देखो ग्रीड लाइंस मुझे नहीं चाहिए, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कि मेरे डाय-, मेरे विजुअलाइजेशन में डायग्राम हो। मैंने ऑफ कर दिया ग्रीड लाइन को, बट इफ आप ऑन करना चाहो तो आपके पास अगेन यहाँ पे डिफरेंट फॉर्मेटिंग ऑप्शंस मिलेंगे। जूम स्लाइडर भी हमने डिस्कस किया था, तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये चीज़ भी क्लियर है। कॉलम्स, अब यहाँ देखो हर कॉलम का एक ऑलरेडी कलर ऑलरेडी फिक्स्ड है, बट ये ऐसा नहीं है कि फिक्स्ड ही रहेगा। इफ आप चाहो तो इसको भी चेंज कर सकते हो। ईस्ट का कलर आपको कुछ और बनाना है, लेट्स से मुझे ईस्ट का कलर ग्रीन बनाना है तो ग्रीन बना दो। साउथ का कलर ऑरेंज रहने दो, वेस्ट का कलर सही है, लेट्स से सेंट्रल का कलर मुझे चेंज करके लाइट और लाइट करना है, तो ऐसे आप चेंजेस कर सकते हो। जो भी कलर लेट्स से आपके किसी भी स्टेट का कोई एक कलर है तो आप उस कलर के हिसाब से उसको वहाँ पे दिखा सकते हो।
अगेन एक चीज नोटिस करो, यहाँ किसी भी ग्राफ में ये नहीं दिख रहा है कि डेटा लेबल क्या है, मतलब क्या सेल्स सेल हुई थी, क्योंकि डेटा लेबल यहाँ पे ऑफ है। इसको जैसे ही हम ऑन करेंगे तो आप देख पा रहे हो हर बार के लिए एक वैल्यू शो हो रही है। तो इसी ग्राफ से आपको पता चल जाएगा कि फ़ोन का सेल्स सेंट्रल के लिए क्या था, फ़ोन का सेल्स ईस्ट के लिए क्या था, साउथ के लिए क्या था, सिमिलरली वेस्ट के लिए क्या था। अब डेटा लेबल्स ऑन करने के बाद आपके पास ऑप्शन है कि आप कैसे उसको दिखाना चाहते हो, हॉरिजॉन्टली दिखाना चाहते हो, वर्टिकली दिखाना चाहते हो। तो आई प्रेफर कि मेरा डेटा हॉरिजॉन्टल रहे, वो ज़्यादा सही दिखता है, तो मैं इसको हॉरिजॉन्टल ही रखती हूँ। बाकी आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा ऑप्शन चाहो। अब वैल्यूज़, वैल्यू करेंटली 9 पे है, इफ आप चाहो तो इंक्रीज कर लो, थोड़ी सी वैल्यू थोड़ी बड़ी दिखेगी, थोड़ा सा बोल्ड कर लो। तो अब देख पा रहे होगे आप कि हमारा इमेज जो पहले पावर बीआई ने ऑटोमेटिकली बनाया था और फॉर्मेटिंग करने के बाद कितना अलग हो गया है ना, अब कितना प्यारा लग रहा है ये देखने में। अब देखो यूनिट्स अभी थाउजेंड्स में है, चाहो तो नन कर लो तो डिस्प्ले दिखाएगा ही नहीं, फिर थाउजेंड कर लोगे तो ये ऐसे दिखा रहा है। और ये देखो अब मैंने टू डॉट्स पे कर दिए हैं चीज़ों को, तो ये टू डॉट्स पे दिखा रहा है। तो यहाँ पे थाउजेंड ही रखते हैं हम और डेसिमल प्लेस को ज़ीरो कर देते हैं ताकि हमारा डेटा सही दिखे। तो ऐसे दिख रहा है। अब हमारे पास एक और ऑप्शन है कि हम बैकग्राउंड ऑन करना चाहते हैं ऑफ। इफ आप ऑन करोगे तो आप नोटिस करो थोड़ा थोड़ा बैकग्राउंड आ गया है इनके पास। तो आप पे डिपेंड करता है, बैकग्राउंड ऑन रखो ऑफ रखो, जैसे भी आपको डेटा सुंदर रखता है वैसे आप करो। अब एक चीज़ और नोटिस करो, हर स्टेट के लिए तो है, हर रीजन के लिए तो है, बट मुझे फ़ोन का कलेक्टिव सेल्स भी देखना है, तो वो कैसे देखेंगे? उसके लिए टोटल लेबल्स ऑन कर दोगे आप तो यहाँ पे देखो हर किसी का दिख रहा है ऊपर थ्री थर्टी थ्री पूरे फ़ोन की जो सेल्स थी वो थी 330 के, और ये फर्दर उसका डिवीजन हुआ है on the basis of regions. तो I hope labels, data labels और टोटल लेबल्स की कॉन्सेप्ट भी क्लियर है। अगेन यहाँ पे आप उसके साइज को इंक्रीज कर सकते हो, कलर चेंज कर सकते हो, डिस्प्ले यूनिट चेंज कर सकते हो, डिस्प्ले डेसिमल प्लेसेस चेंज कर सकते हो, background on off totally depends upon you, वो भी आप कर सकते हो। तो this is about total labels. अब इतना करने के बाद आप नोटिस करो हमारा टाइटल अभी भी सही नहीं लग रहा है। तो टाइटल में चेंजेस करने के लिए हम क्या करेंगे, हम सिमिलरली सिंपली जनरल में जाएंगे। यहाँ पे टाइटल ऑन है, टाइटल मुझे चाहिए। इसके बाद जो टाइटल है मुझे वो नहीं चाहिए, तो मैं इसको सिंपली रिमूव करूंगी। मैं लिखूंगी सेल्स, सॉरी कैटेगरी।
wise sales for each region. तो ये मैंने एक अपना वो बना दिया, अ, अ, टाइटल बना दिया। हेडिंग थ्री फोर, अ, जैसा चाहो वैसा कर सकते हो, नॉर्मल चाहो नॉर्मल रख सकते हो। ये यहाँ पे बेसिकली फॉन्टिंग चेंज करेगा। अब मुझे फॉन्ट थोड़ा सा बड़ा चाहिए और मुझे फॉन्ट टाइप भी थोड़ा सा अलग चाहिए, तो इसके बाद मुझे ये बोल्ड भी चाहिए और मुझे ये सेंट्रल में चाहिए, ठीक है। और इसके बाद टेक्स्ट कलर मुझे ब्लैक, अ, से चलेगा, बट, अ, टेक्स्ट कलर भी चेंज कर देते हैं, ग्रीन कर देते हैं। Now coming to title is done. Now effects, effects में क्या आएगा, बैकग्राउंड इज ऑन जो कि वाइट है। अ, चलो इसको ब्लैक करते हैं। अ, ठीक है, ये सही, सही लग रहा है। ब्लैक करने के बाद विजुअल बॉर्डर भी है, इसको भी आप ऑन ऑफ जो भी चाहो वो कर सकते हो। और सपोज करो, अच्छा पहले ये कर लेते हैं फिर हम आगे बात करेंगे। राउंडेड कॉर्नर मुझे चाहिए, मुझे राउंडेड कॉर्नर सही लगता है तो मैं राउंडेड कॉर्नर ही बनाऊंगी। ये देखो राउंडेड कॉर्नर हो गया। और इसके बाद बाकी सारी चीज़ें टूल टिप में जो है वही चाहिए मुझे, और कोई चेंजेस नहीं चाहिए। अब थोड़ा सा जूम इन करो और ये देखो, ये रहा आपका डायग्राम जो कि कितना सुंदर लग रहा है। पहले ये उतना सुंदर नहीं लग रहा था, लेकिन आफ्टर मेकिंग चेंजेस ये बहुत प्यारा लग रहा है। बस मुझे एक कमी लग रही है कि legends थोड़ी गलत जगह है, तो मैं इसको भी बीच में कर दूंगी। अब सही है। <clears throat> तो ऐसे ही आप डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज लगा के अपनी इमेजिनेशन में थोड़ा सा क्रिएशन ला के ऐसे चीज़ों को बना सकते हो इन powerbi. तो ये बेसिकली, अ, आपको पता होना चाहिए कि कौन से फॉर्मेटिंग ऑप्शन से क्या होता है, ताकि चीज़ें आपके लिए सिंपल हो। तो this was about legends and इसमें बेसिकली इस कॉन्सेप्ट में मैंने आपको legends के बारे में बताया। अब ये एक थीम बन गई, ठीक है। अब इसमें आपने जो भी चेंजेस किए ना, ये एक थीम बन गई है। लेट्स से आपको ये बहुत पसंद आया, आप इसको सेव करना चाहते हो, तो आप सिंपली ना इसको सेव भी कर सकते हो इस थीम को। वेयर इज व्यू, यहाँ पे देख रहे हो आप कस्टमाइज करंट थीम, तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अपनी थीम भी बना सकते हो। यहाँ पे how to create a theme ये देख रहे हो, तो आप सिंपली अपनी थीम बना सकते हो यहाँ से और चीज़ों को समझ सकते हो यहाँ से। तो आई होप ये चीज़ क्लियर है कि हम कैसे कैसे चीज़ें यहाँ से कर सकते हैं। आज के लिए हम इतना ही रहने देते हैं, हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे और हम इसी डायग्राम पे और ज़्यादा बातचीत करेंगे। Till then take care, stay safe, bye bye guys.